तो गाइज, वेलकम टू खंडोली मेरा नाम है शाशांग सिंग और आप सभी का स्वागत है मेरी चोटी सी मोटी सी दुनिया में और पता ने क्यों यह डॉगी लोग पता ने क्या है भोग रहे हैं मैं कुछ दिनों के लिए अपने घर गिरीडी आया वाथ तो सोचा कि कहा जाओं तो मेरे दिमाग में आया कि राची में जैसे धूरवा डाम है वैसे ही कि गिरीडे में भी खंडोली डायम है और डाम के अलावे भी कुछ और है जो कि मैं वहाँ जाके बताऊंगा सिर्फ डैम नहीं है एक बहुत ही खुबसूरत सा ललकी नहीं कुछ आ रहे हैं वहाँ जाऊंगा तो बताऊंगा तो चलिए मिलते सिधा खंडोली में तो गाइज वेलकम टू खंडोली कुछ हमारे भाए बंदू नहां भी रहे हैं आते टाइम पूरा ठंडी ठंडी हवाई चलने लगी कैसे बताऊंगा बहुत ही भयानक मौसम किया हुआ सज बता रहा हूं और ऐसे मौसम में मैं खंडोली आ गया पहली बार ऐसे मौसम में खंडोली आया हूं और बहुत ही जादा वैसे ब्यूटिफुल लग रहा है लेकिन बहुत धानक भी लग रहा है ठंडरिंग बहुत जादा बहुत हूं में जो खंडोली की खुबसूरती है जिना गाइस वह यह पहाड के कारण ही बहुत ही जादा खुबशूरत लगती है क्या ही बता हूं डैम तो है नॉर्मल सा लेकिन यह जो पहाड आ जाता है न उसके करण बहुत ही जादा जबरदस लगता है मेरा हालत देख सकते हो बाल क्या करके आया थो क्या हो गया है यहां पे लोग फोटो शूट कराते है यहां खड़े हो जाते है और गम का सारा लेते है सुटता फुकते जो भी करते है पता नहीं क्या क्या करते है चलिए आप लोगों को थोड़ा सा आगे ले जाता हूं वहा चली डैम को वो छोर है तो चली यह वहां पर चलते हैं अगर यह डैम खुल गया ना तो मैं तब रह जाओंगा सच बतर है के डारेक्ट अपना मगतपूर घर में पाऊंगा अपने आपको तो गाइस देख सकते हो यहां पर है पानिया वह यहां ज़स शामने है मेरे पहाड य पंप ढूल ज़सण बसी बाइस अदेर अधाे चीजसन बोलता वहां भी है था इस यह जैसे कि में निका था यहां पर भी है पाड़ भी यह पानी भी ID और प्रार्व मैं टिकट कटा का के जा सकते हैं सारे लोगregation आते कपल साते राज मैं इतना पानी पाडने के बाद भी स चलते हैं पहाड पर सीदा, ऐसा लग रहा के ले ड्यावलिंग पर आया हूँ मैं, तो गाइस अभी मैं खंडोली के आधा, पहाड के उपार आया, स्टेर्स है यह, इसी से लोग आते हैं, बहुत सारे लोग तो इसी पर चड़ चड़ के थाक जाते हैं, बहुत साइब लोग उपर तक भी जाते हैं रिकॉर्ड भी शायद बनाते हैं मुझे आज रिकॉर्ड बने का बिल्कु नहीं है अज देख सकते हो यह और भी उच्छा है लेकिन मैं ज्यादा उचा नहीं जाओंगा बहुत ज़ादा ही इसलिए मैं गया हूँ देख सकते हों वहाँ पर उच्छाधि कुछ वीडियो इस बना ले वही तक लोग जाते हैं बैठे रहते हैं इससे उपर भी जाते लेकिन मैं नहीं क्योंकि दिंजर भी है इसलिए बहुत साइब यहां पर मरे भी मरे भी है डेथ हुए है तो दोस्तों को लेके मजा कीजिए पार्क है सामने नदी है और पहाड़ पे आपका भाई शेशांग सींग पैर के ऊपर पैर रखके बैठा ही हुआ है तो के लिए राइडस भी थी यहां पर राइड में एक ट्रें था जो की हट गया है सायद बचपन में में जब आया था तब मुझे याद थो नहीं यह पाणी पढ़ी रही है और यहां पर पार्क है यहां से रास्ता जाता है आपका दो रास्ते हैं खंडोली आने के लिए आप लोग गिरीडी कॉले से सीधा भी आ सकते हो चाहो तो एड्रेस मैं स्क्रीन पर दे दूंगा स्क्रीन पर आई रहा होगा तो गाइस मैं आ चुका हूँ उस जगह जहां पर वो ब्लू गेट पाया जाता है जहां पर मैक्सिमम लोग फोटो शूट करते हैं कोई भी प्रोफाइल में आप देख लीजेगा फेस्बूक में या फिर इंस्टाग्राम में जातर लोग उसके साथ डालते हैं वो यह रहा र पोलीस चौके में सब लोग फोटो गीचाता है पता ने क्या सौक है सभी वोगी चनल सब्लू गेट ब्लू गेट ब्लू गेट फट्टा है यह तो वैसे चलते हैं अपना बाइक के पास सामने दख रहे हैं तो आप लोग आई है और आस्ता पढ़ता है यह सीधा आपका गि तो देख सकते हो कि यही है वो खंडोली यह रहा पहाड बहुत ही खुबसूरत जगा है तो आप लोग आई एड्रेस स्क्रीन पर आ रहा होगा और फिलाल अभी मैं जा रहा हूं अपने बाइक के पास चोकी गीला-गीला होके रखा हुआ है तो गाई सच बता रहा हो यह किसी एड्वेंचर से मेरी लिए कम नहीं था क्योंकि बहुत ज्यादा पानी पड़ा यहां पे और वेरी हालत पूरू में बहुत ज्यादा खराब हुए थी तो बहुत बता रहा हुए क्या सीन है कितना अच्छा लग रहा है तो बाइस आज के लिए बस इतना ही था थैंक्स वाचिंग मिलते हैं अपने अगले वीडियो में तब तक के लिए जैस्री नाम बांगे हुआ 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 है